बच्चों, हम पढ़ रहे हैं गणित, आओ करें और सीखे, जो कि कक्षा छह से आठ के बच्चों के लिए गणित की वर्क बुक है, जिसमें गणित के सारे बेसिक दे रखे हैं। आज हम इसमें पढ़ेंगे पेज नंबर 124 ठीक है, पेज नंबर 124 ठीक है, पेज नंबर 124 पे आपकी वर्क बुक में जो एक्टिविटी 102 109 दे रखी है, उसे हम पढ़ेंगे और इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो यहाँ पे उप अवधारणा दे रखी है, पूर्ववर्ती एवं परवर्ती संख्या की पहचान। पूर्ववर्ती मतलब किसी भी संख्या के पहले की संख्या और परवर्ती मतलब उसके बाद की संख्या। तो पहला दे रखा है, निम्न तालिका को पूर्ण करिए। इस तालिका को हमें पूर्ण करना है। तो देखो बच्चों, यहाँ संख्या दे रखी है। पूर्ववर्ती संख्या मतलब इसके पहले की संख्या और परवर्ती संख्या मतलब इसके बाद की संख्या। और एक उदाहरण हमें दे रखा है, जैसे यहाँ दे रखा पंद्रह, संख्या दे रखी पंद्रह, तो इसके पहले की संख्या है चौदह और इसके बाद की संख्या सोलह। उसी प्रकार यहाँ दे रखा है तेईस, तो इसके पहले की संख्या होगी बाईस और इसके बाद की संख्या होगी चौबीस। ठीक है, उसी प्रकार अगली संख्या दे रखी है अट्ठारह, तो इसके पहले की संख्या होगी सत्रह और इसके बाद की संख्या होगी उन्नीस, सत्रह अट्ठारह उन्नीस। उसी प्रकार यहाँ दे रखे हैं छप्पन, तो इसके पहले के होंगी संख्या पचपन और छप्पन के बाद की संख्या होगी सत्तावन। उसी प्रकार यहाँ दे रखी तिहत्तर, तो इसके पहले की संख्या होगी बहत्तर और इसके बाद की संख्या होगी तिहत्तर के बाद चौहत्तर। ठीक है, तो आसान थी ये एक्टिविटी। अब इसके बाद दे रखा है निम्न तालिका को पूर्ण करिए। तो इस तालिका को हमें पूर्ण करना, तो देखो हमें इसमें क्या करना है। तो यहाँ पे गणितीय कथन, यहाँ कुछ कथन दे रखे हैं। तो गणितीय कथन से निर्मित संख्या, इन कथनों से जो बनने वाली संख्या वो हमें यहाँ लिखनी है। और पूर्ववर्ती संख्या मतलब ये जो संख्या लिखेंगे इसके पूर्ववर्ती मतलब इसके पहले की संख्या हमें यहाँ लिखनी है, और परवर्ती संख्या मतलब इसके बाद की संख्या, इसके बाद की संख्या यहाँ लिखनी है। ठीक है, तो यहाँ पे पहला जो कथन दे रखा वो है दो अंकों की सबसे छोटी संख्या। तो दो अंकों की सबसे छोटी संख्या होती है दस। बच्चों, हमने पहले के वीडियो में हम देख चुके हैं कि दो अंकों की सबसे छोटी संख्या होती है दस, और इसके पूर्ववर्ती संख्या मतलब दस के पहले की संख्या होगी नौ और दस के बाद की परवर्ती संख्या होगी ग्यारह। उसी प्रकार अगला कथन दे रखा है दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या। तो दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या होती है निन्यानवे और इसके पूर्ववर्ती मतलब इसके पहले की संख्या होगी अंठानवे और इसके बाद की संख्या होगी निन्यानवे के बाद सौ।
फिर तीसरा कथन है, तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या। तो तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या होती है बच्चों सौ, और इसके पूर्ववर्ती मतलब इसके पहले की संख्या होगी निन्यानवे, और इसके परवर्ती मतलब इसके बाद की संख्या होगी, इसके बाद की संख्या होगी एक सौ एक, ठीक है। उसी प्रकार चौथा कथन दे रखा है, तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या। तो तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या होती है नौ सौ निन्यानवे, ठीक है, नौ सौ निन्यानवे। इसके पूर्ववर्ती मतलब इसके पहले की संख्या होती है नौ सौ अंठानवे, ठीक है, इसके पहले की संख्या होगी नौ सौ अंठानवे और इसके बाद की संख्या होगी नौ सौ निन्यानवे के बाद की संख्या मतलब परवर्ती संख्या होगी एक हजार। तो हमने लिख दिया यहाँ पर एक हजार। उसी प्रकार अगला कथन दे रखा पांचवा, चार अंकों की सबसे छोटी संख्या। तो बच्चों चार अंकों की सबसे छोटी संख्या होती है एक हजार, ठीक है, एक हजार। इसके पूर्ववर्ती मतलब पहले की संख्या होगी नौ सौ निन्यानवे, ठीक है, और इसके बाद की संख्या होगी एक हजार एक। इसके बाद की संख्या मतलब इसके परवर्ती संख्या या बाद की संख्या, ठीक है, एक हजार एक। उसके बाद अगला कथन है, अगला कथन है दो से ठीक पहले की संख्या। तो दो से ठीक पहले की संख्या क्या होती है? एक, ठीक है, एक। इसके पूर्ववर्ती मतलब एक के पहले की संख्या कौन सी होती है बच्चों? ज़ीरो। संख्या रेखा पर हमें पता है कि एक के पहले ज़ीरो आएगा। इसके परवर्ती मतलब एक के बाद की संख्या होगी दो, ठीक है। उसी प्रकार अगला कथन है आपकी कक्षा में उपस्थित बच्चों की संख्या। तो आपकी कक्षा में जितने भी बच्चे उपस्थित है आपको यहाँ लिखने हैं। तो मान लो आप बत्तीस बच्चे उपस्थित हैं या आपकी कक्षा में जितने भी बच्चे उपस्थित हो आपको यहाँ पर अपने से लिखना है। तो जैसे बत्तीस हो तो बत्तीस के पूर्ववर्ती मतलब पहले की संख्या हो जाएगी इकतीस और इसके परवर्ती मतलब बाद की संख्या हो जाएगी तैतीस, ठीक है। इसी प्रकार आप अपने मन से यहाँ कोई कथन लिख सकते हो। इसके बाद अगला पेज है बच्चों, पेज नंबर 125, पेज नंबर 125 है आओ करें और सीखे, जो कि अभ्यास आपका 110 है। और यहाँ उप अवधारणा है पूर्ण संख्याओं का संख्या रेखा पर प्रदर्शन। तो यहाँ पर हमें संख्या रेखा पर पूर्ण संख्याओं का प्रदर्शन करके बताना है। तो पहला दे रखा है यहाँ पे पूर्ण संख्या तीन को संख्या रेखा पर प्रदर्शित करिए। तो तीन को हमें संख्या रेखा पर प्रदर्शित करना बच्चों, तो तीन यहाँ पर है और इसे संख्या रेखा पर हम इस तरह से प्रदर्शित करेंगे। ये है तीन, ठीक है, ये हमने प्रदर्शित कर दिया है संख्या रेखा पर तीन को।
उसी प्रकार दूसरा है, पूर्ण संख्या पाँच को संख्या रेखा पर प्रदर्शित करिए। तो देखो बच्चों, ये संख्या रेखा है, ज़ीरो से शुरू हो रही, ज़ीरो से ये अनंत तक होती है और इस तरफ़ ऋण वाली संख्या आ जाती है, जैसे ऋण एक, ऋण दो, ऋण तीन और ये भी अनंत तक होती है। तो हमें पूर्ण संख्या पाँच को प्रदर्शित करना तो पाँच ये वाले हैं और इसे प्रदर्शित हम इस तरह से करेंगे। पूर्ण संख्या पाँच को हमने संख्या रेखा पर प्रदर्शित कर दिया। ठीक है, अगला जो है तीसरा तो यहाँ पे देखो बच्चों हमें चार को प्रदर्शित करके बता रखा है, ये दिख रहा हमने हमने देखा है, हमने इस तरह के सवाल ऊपर कर लिए हैं। तो यहाँ पूछा गया है संख्या रेखा पर प्रदर्शित संख्या का मान। तो संख्या रेखा पर कौन सी संख्या प्रदर्शित कर रखी बच्चों? चार। तो हम लिख देंगे यहाँ पर चार। उसी प्रकार अगला जो है, यहाँ पर यहाँ पर एक संख्या रेखा दे रखी है और हमें आठ को प्रदर्शित करके बता रखा है और यहाँ पूछा गया है संख्या रेखा पर प्रदर्शित संख्या का मान। तो संख्या रेखा पर कौन सी संख्या प्रदर्शित की गई है? आठ। तो हम लिख देंगे यहाँ आठ। उसी प्रकार अगला है, आप कोई तीन संख्याओं को स्वयं मानकर उसे संख्या रेखा पर प्रदर्शित करिए। तो हमें स्वयं मान लेना है कोई तीन संख्या और उसे संख्या रेखा पर प्रदर्शित करना है। तो बच्चों हम हम मान लेते हैं संख्या रेखा पर कौन कौन सी संख्या हम समझ सकते हैं। तो हम यहाँ लिख देंगे संख्या रेखा पर, संख्या रेखा पर प्रदर्शित प्रदर्शित संख्या। कोई सी भी तीन संख्या हमें खुद माननी है और यहाँ पर हम लिख देते कौन कौन सी संख्या प्रदर्शित कर देंगे हम। दो कर देते हैं, ठीक है, सात कर देंगे और नौ कर देते हैं, ठीक है। आप कोई सी अपने मन से भी मान सकते हो, आप एक भी कर सकते हो, तीन भी कर सकते हो, छह भी कर सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले हम दो को प्रदर्शित कर देते हैं, तो ये संख्या रेखा पर हमने दो को प्रदर्शित कर दिया। उसके बाद हम सात को प्रदर्शित करेंगे, तो ये हमने संख्या रेखा पर सात को प्रदर्शित कर दिया है। और उसके बाद हमें नौ प्रदर्शित करना है, तो हम ये संख्या रेखा पर नौ को प्रदर्शित इस प्रकार से कर देंगे, ठीक है। दो, सात और नौ को हमने संख्या रेखा पर प्रदर्शित करके बता दिया है।